जी हां आज आ चुका है बहुत बड़ी खबर प्यमोधी को लेकर ब्रेकिंग नीज में बहुत ही सांदार अपडेट है सभी के लिए हेलो दोस्तों आप लोग का स्वागत है राउंड वर्ल नीज में जी हां दोस्तों अगर आप प्यमोधी के साथ हैं इस चैनल को सिस्क्राइब कर ले और हर एक अपडेट जाने के लिए बने रही है इस चैनल के साथ और लाश तक बने रही है आप लोग को मैं बताऊंगा प्यमोधी को लेकर कुछ ऐसी जूरी अपडेट जो काफी खास होने दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि प्यमोधी क्या संबोधन करने फिर से आएंगे सभी के सामने वह भी 14 अप्रील को 14 अप्रील का यह है लाश डेट वह भी लॉक्टाउन को लेकर आप लोग के मने में वस एक सवाल अभी काफी दौर रहा होगा आखिरकार 14 अप्रील तक जहां तक लॉक्टाउन है बेसक आप लोग जानते हैं 21 दिन तक लॉक्टाउन लगाया गया था जिस पर प्यमोधी जब लाइब आये थे जिसके बारे में खुलासा किया गया था और 21 अप्रील तक लॉक्टाउन लगाया गया और 14 अप्रील तक यह लास्ट डेट है औ पुरिदेश स्वासियों के सामने तो ये एक बहुत बड़ा चर्चा का विशा बन चुका है जो आखिरकार इंटरनेट पर नमबर वन ट्रेंडिंग पर ट्रेंड कर रही है पीम मोदी लाइव 14 अप्रेल आखिरकार आखिरकार ऐसा क्या वज़ा है तो आप लोग को पूरी ज प्रिदेश वासियों को लेकर क्या फिर से नया फैसला लेते हैं और आप लोग को मैं तह दिल से धन्यवाद देना चाहूंगा क्योंकि आखिरकार पीम मोदी ने पूरी 20 दिनों तक लॉकड़ाउन लगाई और आप लोग ने उस लॉकड़ाउन का पालन किया और आप प्रिदेश वासियों के सामने तो उनका हर एक सवाल का जबाब मिल जाएगा तो बेसक आप लोग को जहां तक पीम मोदी की अगली संबोधन के लिए इंतजार करना पड़ेगा जो बेसक आप लोग को ये लॉकड़ाउन के बाद बेसक देखने को मिलेगी वैल आप लोग को बता दू कि आखिरकार जिस तरह का आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं आप लोग घर में सुरक्षित हैं वह इसे ही रहे हैं और आप लोग से मैं एक बार फिर से कहना चाहूंगा धन्यवाद जो आप लोग ने इस तरह का सपोर्ट दिखाई पुरे देश व लिए मैं तो एक बार सैलूट करना चाहूंगा PM Modi को और आखिरकार आप लोग ने जिस तरह का सपोर्ट दिखाई है वो एक बहुत बड़ी और बहुत हिम्मत की बात है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें और अपने जितने भी दोस्त हैं जितने भी जहां तक आप लो करें जितने करेंगा है